Hello Friends Mai Deepak आप सबको अपने electrical Duniya चैनल पे स्वागत करते हैं। दोस्तों आज के video में देखेंगे जो ये STP है उसका होल प्रोसेस क्या होता है, इसका working कैसे होता है, इसका क्या स्टेप होता है। दोस्तों इसका इनलेट से लेकर आउटलेट तक का आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों STP का फुल फॉर्म होता है Sewage treatment plant. दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे video को लास्ट तक बने रहिएगा, सारे प्रोसेस आपको समझा दूंगा। जैसे मैं आप देख भी रहे हैं बहुत ही खूबसूरत नज़ारा आपको इस प्लांट की दिख रही है। इस खूबसूरत नज़ारे को मैं आपको अच्छे तरीके से पॉइंट टू पॉइंट बताऊंगा कि कौन से स्टेप के बाद क्या स्टेप होता है। दोस्तों मेरे video का एक ही मोटिव होता है आपको कंसेप्ट समझाना, रट्टा ना मरवाना। तो दोस्तों हमारे video के लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाले video का नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। जैसे मैं आप देख रहे हैं ये 25 MLD का STP plant है जो कलाबुर्गी में है, जो ये कर्नाटका के अंदर आता है और कर्नाटका अर्बन वाटर सप्लाई के अंदर में है। ठीक है दोस्तों, इसका होल प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले एक आपको ये बता देता हूँ पॉइंट कि कितना नंबर पे क्या दिया है। जैसे मैं आप देख रहे हैं सीरियल नंबर दिया है, प्रोसेस यूनिट दिया है और क्वांटिटी दिया है कि कितना है। जैसे इनलेट गेट चेम्बर एक दिया है, मैकेनिकल फाइन स्क्रीन चेम्बर एक दिया है। ऐसे ही पूरा दिया है कि कौन सा आपका यूनिट्स कितना कंटिन्यूटी में बचा है। जैसे S B R basin main है जो 4 दिया है और influent chamber to S B R के भी 4 दिया है। ये हमारा इम्पोर्टेंट चीज़ है, सब इम्पोर्टेंट है, पर जो जो इसमें प्रोसेस में यूनिट्स है उसका सारा आपको नाम डिटेल्स दिया है। जैसे मैं यह प्लांट का पूरा व्यू आप देख रहे हैं, ये आर्किटेक्चर टाइप का दिया है जो लैंडस्केपिंग करके दिया है, उसमें पूरा आपको डिजाइन कर दिया है कि इसमें कौन सा यूनिट्स हमारा कहाँ पे है। जैसे मैं ये आपको दिख रहा है बीच में ये हमारा एस बी आर है। तो हम लोग सबसे पहले स्टार्ट करेंगे इनलेट से, ठीक है। ये एस बी आर के पास में बाद में आएंगे। तो जैसे में हम अपने पास इनलेट में आ गए, ये हमारे जो लाइनिंग है, लाइटिंग जो दिख रहा है आगे की तरफ बढ़ते हुए, ये हमारा इनलेट चेम्बर है जो हमारा जाता है किसमें, इन वेट वेल में, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है 16 नंबर, ये वेट वेल है। पर ये वेट वेल में कहाँ से आता है हमारा इनलेट चेम्बर, और इनलेट चेम्बर कहाँ से आता है, गांव घर से आता है। जैसे में हमारे पास जो भी आता है, ये आपके सीढ़ी है वेट वेल में जाने के लिए जो यहाँ पे आपको डिस्प्ले करा रहा है। और ये इनलेट चेम्बर आ रहा है गाँव से, हमारा पड़ोसी से नाला का जो भी पानी है सब कुछ सीवरेज वो आता है हमारा डायरेक्टली वेट वेल में आ रहा है, उसके हिसाब से इंडिकेट किया गया है। और यहाँ से निकल के हमारे पास चला जाता है प्राइमरी यूनिट के पास, जो वेट वेल में हमारे पास पंप्स लगे हुई रहती है, जो पंप को चालू करने के बाद हमारे प्राइमरी यूनिट में चला जाता है। और उसके बगल में हमारा ट्रांसफार्मर है, एच डी यहीं पे बैठा रहता है, और ट्रांसफार्मर के बाद से यहाँ से सप्लाई हमारे पास एल टी पैनल में जाती है।
ठीक है, ये तो हमारा हो गया यहाँ तक का। पर हम देखते हैं कि प्राइमरी यूनिट में भी कुछ प्रोसेस होता है। जैसे प्राइमरी यूनिट में यहाँ पे हम लोग आएगा, हमारा वेट वेल से पानी चालू करेंगे तो यहाँ पे देखिए जो दो लगा हुआ है फाइन स्क्रीन लगा हुआ है। ठीक है, एक मैकेनिकल फाइन स्क्रीन रहता है और एक मैनुअल फाइन स्क्रीन रहता है। और मैं मैकेनिकल फाइन स्क्रीन का कैसे working होता है इस पर एक वीडियो बना दिया हूँ, अगर वो वीडियो आप नहीं देखोगे तो वीडियो देख लीजिएगा, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। देखिए यहाँ से आता है फिर ग्रिड चैम्बर में, और ग्रिड चैम्बर में आता है और यहाँ पे स्क्रैपर एक लगा रहता है जो हमेशा घूमते रहता है। जो भी ग्रिड रहता है उसको साइड में कर देता है और स्क्रू के, स्क्रू के सहारे क्या होता है वो ग्रिड बाहर आ जाता है। और यहाँ से क्या होता है कि हमारे एस बी आर में जो सीवरेज रहता है चला जाता है। देखिए प्राइमरी यूनिट में एक होता है प्रोसेस कि जितना भी पानी के अंदर कचरा आता है वो पहले ही छान जाए, उतना ही बेटर रहता है। हमारे एस बी आर में इसके थ्रू जब जाए तो अच्छे से जाए, मतलब कम सीवरेज ही सिर्फ जाए, कचरा कोई ना जाए। देखिए इसके बाद से हमारे पास चार बेसिन है और चारों बेसिन में पानी जाने के लिए यहाँ से जो हमारा इनलेट है लाइटिंग लाइट का लास्ट पॉइंट जो दिख रहा है उसके थ्रू में पूरा लाइट मतलब पाइप लाइन रहता है या चेम्बर रहता है, उसके थ्रू हमारे चारों बेसिन में जाता है, जिसका उसके पास में हमारे पास क्या लगा रहता है, इनलेट गेट भी लगा रहता है। और यहाँ पे रहता है वाश पंप हमारा लगा रहता है। अगर आपके पास रास पंप रहेगा, किसी किसी कंपनी में देखेंगे तो रास पंप भी मिडिल में लगा रहता है, जो दोनों टैंक में मीन्स आपको चार टैंक का ये एस बी आर है। ठीक है, सीक्वेंशियल बैच रिएक्टर एस बी आर का फुल फॉर्म होता है। तो चारों में आपको अलग अलग गेट रहता है, जो इनलेट गेट बोला जाता है वो अभी इस पे शो नहीं कराया है पर इसके थ्रू आता है। और देखिए ये आउटलेट होता है एस बी आर बेसिन का। जब हमारा पूरा प्रोसेस हो जाएगा जिसमें स्टेटिक फील होता है, आपको एरिएटेड फील होता है, एरिएशन होता है, फील होता है, डिकेंट होता है, सेटल होता है, ये सब प्रोसेस एस बी आर के अंदर होता है। देखिए वहाँ के बाद से ये जो आपको लाइन दिख रहा है ये हमारा है एयर वाल्व का लाइन होता है। जैसे एयर ब्लोअर जब चालू करेंगे तो इसके थ्रू ही एरिएशन हमारे टैंक में होता है। और यहाँ पे हमारा एरिएशन वाल्व में लगा रहता है एक्चुएटर, जिसको ओपन करेंगे उसमें उस बेसिन में ही एरिएशन होगा। जैसे मैं देखिए अब आउटलेट का बात करेंगे, यहाँ से आउटलेट के थ्रू में हमारे पास जाता है जो नदी नाला में जाता है। ये हमारा पे क्लोरीनेशन रूम है। ठीक है, क्लोरीनेशन रूम में ये होता है कि जब भी आउटलेट डिकेंट कराते हैं यहाँ से तो हमारे पास क्लोरीन को मिक्स करके यहाँ पे आउटलेट चेम्बर में हम लोग छोड़ देते हैं, जो नदी नाले में चला जाता है और साफ करके ट्रीटेड वाटर रहता है, जिसको ट्रीटेड वाटर भी बोलते हैं और इफ्लुएंट वॉल भी इसके थ्रू बोलते हैं। यहाँ पे हमारा सेंट्रीफ्यूज रहता है कि जो भी सलज आए हमारे, जब भी एरिएशन करते हैं हमारे एस बी आर बेसिन में तो कुछ सलज होता है जो आकर यहाँ पे स्टॉक होता है, जो 9 नंबर आपको दिख रहा है वहाँ पे स्टॉक होता है और यहाँ पे सेंट्रीफ्यूज होता है और वो सलज को क्या करते हैं, हम सेंट्रीफ्यूज में भेजते हैं। और क्या करते हैं, सेंट्रीफ्यूज से हम लोग केक उसको बनाते हैं और केक बनाकर डिस्पोज जहाँ पे करना रहता है वहाँ पे डिस्पोज कर देते हैं। ये प्रोसेस होता है। और सेंट्रीफ्यूज सलज एरिया का जो भी प्रोसेस होता है उस पर भी एक वीडियो लाने वाला हूँ जल्दी, और सारे प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ उस सेंट्रीफ्यूज के एरिया में कि कैसे सलज बनाया जाता है, सेंट्रीफ्यूज को कैसे चलाया जाता है। जैसे मैं आप यहाँ से प्लांट को देख रहे होंगे कि इस प्लांट में आपको पूरे रोड का डायरेक्शन भी बताया गया है, पूरे कार पार्किंग भी, लाइटिंग का सब कुछ बता दिया है इस व्यू में। ये क्या है कि ओरिजिनल नहीं है, यहाँ पे जो आर्किटेक्चर के जैसा बनाया जाता है वो बनाया गया है। यहाँ पे जो यहाँ पे सलज है, यहाँ पे सब कुछ डिस्प्ले करा गया है कि एडमिन बिल्डिंग कहाँ पे है, आपको सेंट्रीफ्यूज कहाँ पे, सलज कहाँ पे, सब कुछ बताया गया है। तो एक ही वीडियो में आप सारे यूनिट्स को देख लिए, कौन सा यूनिट्स कहाँ पे है, किसका क्या working है। जैसे मैं ये एडमिन बिल्डिंग है, ये अपना सेंट्रीफ्यूज है और ये सेंट्रीफ्यूज के नीचे आपको देख रहे हैं कि एक खाली सा जगह दिख रहा है। इसमें क्या होता है कि सेंट्रीफ्यूज से केक निकलता है और उसके लिए नीचे गाड़ी ट्रैक्टर लगाना पड़ता है या ट्रॉली कोई लगाना पड़ता है जिसमें हमारा केक गिरे और वहाँ से डिस्पोज आप करा सकते हैं। आप नज़ारा भी देख रहे हैं कितने अच्छा नज़ारा इस प्लांट का दिख रहा है। वाकई में बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट है और STP plant जो भी बनता है बहुत ही अच्छा ही बनता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट होगा STP से रिलेटेड या इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं और पूछ भी सकते हैं। दोस्तों आप अगर आप हमारे चैनल पे नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। तब तक के लिए जय हिंद।